हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, ये हमारे पास एक एम्पलीफायर है, ये इसका बोर्ड है। बोर्ड इसमें तीस पचपन का यूज़ किया है, 2n3055 इसमें ऑडियो ट्रांजिस्टर लगाए गए हैं बैक साइड में चार। तो इनकी कंपनी भी आपको दिखा देते हैं, CDIL company के हैं। तो बाकी इसमें ऑक्स के लिए सॉकेट लगाई गई है, स्पीकर के लिए सॉकेट लगाई गई है, बाकी बैक साइड में कोई सॉकेट नहीं है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको इस एम्पलीफायर को 12 वोल्ट डीसी पे चला के दिखाएंगे, क्योंकि ज़्यादातर हमारे एम्पलीफायर ट्रांसफार्मर के द्वारा 220 वोल्ट की सप्लाई से चलते हैं। 12 वोल्ट की सप्लाई पे इसको कैसे चलाया जाएगा ये इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि जो हमारा तीस पचपन का बोर्ड होता है दोस्तों, ये बोर्ड हमारा माइनस प्लस की सप्लाई से चलता है, क्योंकि माइनस प्लस की सप्लाई ट्रांसफार्मर के द्वारा बनाई जाती है। अगर इसको 12 वोल्ट की सप्लाई दें तो 12 वोल्ट की सप्लाई हमारी प्लस होती है और उसमें एक नेगेटिव होती है, माइनस के वोल्टेज नहीं होते, तो इसलिए ये उस पर नहीं चलता है। इसके लिए हमने क्या किया है, एक ये हमारे पास एक सप्लाई है, देखिए इस सप्लाई के द्वारा इसको हम इस एम्पलीफायर को 12 वोल्ट की डीसी सप्लाई के ऊपर आपको चला के दिखाएंगे। सबसे पहले इसकी हम वायरिंग करते हैं। दोस्तों, ये हमारे पास जो सप्लाई थी ये पचास जीरो पचास की सप्लाई थी, लेकिन हमने इसको मॉडिफाई कर दिया है, इसको हमने पच्चीस जीरो पच्चीस की सप्लाई में कन्वर्ट कर दिया है। तो अब इसकी वायरिंग आपको करके दिखाएंगे। इस एम्पलीफायर को 12 वोल्ट की डीसी सप्लाई के ऊपर चला के आपको दिखाएंगे। सबसे पहले हमने यहाँ पर बोर्ड के चार स्क्रू को खोल लेना है। अब ये स्क्रू हमने खोल लिए हैं। अब इस बोर्ड को हम ओपन कर लेते हैं। तो अब एक बार आप इसकी वायरिंग भी देख लीजिए, क्योंकि इसी वीडियो में वायरिंग आप देख लीजिए। कई बार हमारे ऑडियो ट्रांजिस्टर की जो वायरिंग मिस हो जाती है, कोई वायर टूट जाती है आपके पास से, तो इसके वायर के कलर देख लीजिए कैसे इसको लगाया जाता है। तो ये देखिए, इस तरह से इसको लगाया जाता है। तो इसके अलावा दोस्तों, यहाँ पर रेजिस्टेंस लगी है वन ओम फाइव आठ में, ये चार वन ओम फाइव आठ में रेजिस्टेंस लगी है। यहाँ पर बी डी एक सौ उनतालीस एक सौ चालीस लगाया गया है, बी डी एक सौ उनतालीस एक सौ चालीस लगाया गया है। यहाँ पर इसका एम्पलीफायर का ड्राइवर बोर्ड है, ये बास ट्रबल का बोर्ड है, इस साइड भी बास ट्रबल का बोर्ड है। जीरो पाँच इसमें लगाए गए हैं। तो बाकी एक ट्रांसफार्मर था, ट्रांसफार्मर को हमने इसमें से निकाल दिया है, क्योंकि जो कस्टमर हमारे पास इसको लेके आया है उसका ये कहना है कि मैंने इसको गाड़ी पे चलाना है सिर्फ 12 वोल्ट पे, तो इसीलिए हमने इस सप्लाई को कन्वर्ट किया है पच्चीस जीरो पच्चीस में। तो अब इसकी वायरिंग हम करके आपको दिखाते हैं। तो ये हमारे पास 12 वोल्ट की सप्लाई के लिए ये प्लस है और ये माइनस है। प्लस माइनस के लिए यहाँ पर होता है ये, ये हमारी माइनस है, नेगेटिव वोल्ट, तो ये हमारी प्लस की सप्लाई 12 वोल्ट की, इसको हमने दे दिया है। अब एक बार इस सप्लाई के वोल्टेज भी आपको दिखा देते हैं, इसके वोल्टेज कितने हैं। तो इसको हम दे देते हैं 12 वोल्ट की सप्लाई। तो 12 वोल्ट की सप्लाई हमने इसमें दे दी है। तो ये हमारे पास मल्टीमीटर है, मल्टीमीटर को करेंगे 200 डीसी वोल्ट की रेंज पे सेट। अब जो ब्लैक प्रोब है हमारी, उसको हम लगाएंगे नेगेटिव पे। तो अब देखिए यहाँ पर हमारे प्लस के वोल्ट हैं कितने, 25 हैं। तो यहाँ पर हमारे नेगेटिव वोल्ट हैं, नेगेटिव वोल्ट कितने हैं देखिए 26 वोल्ट नेगेटिव हैं। तो इस साइड भी हमारे 26 वोल्ट ही नेगेटिव के मिलेंगे। तो ये हो गई हमारी छब्बीस जीरो छब्बीस की सप्लाई, यानी कि पच्चीस जीरो पच्चीस की सप्लाई है, एक आध वोल्ट बढ़ जाती है। तो अब इसके वोल्टेज भी हमें शॉर्ट करने हैं। शॉर्ट किस तरीके से हम करेंगे, अगर हम यहाँ पर कोई चिमटी लगाएं तो हमारी सप्लाई यहाँ पर काली पड़ जाती है, इसलिए इसको हम बल्ब के दोबारा जीरो कर देंगे, ख़त्म कर देंगे वोल्टेज। तो ये हमारे वोल्टेज जीरो हो गए हैं यहाँ से। तो अब थोड़ा सा एक बार शॉर्ट करेंगे। ये देखिए शॉर्ट करने के बाद कोई यहाँ पर स्पार्किंग नहीं है। तो अब इसकी हम वायरिंग करते हैं। अब दोस्तों हमने तीन वायर ली हैं। जो ब्लू वायर है हमारी वो जीएनडी के साथ हमने इसको टच करना है, तो इसके साथ हमने जोड़ दिया। जो वाइट कलर की वायर है इसको हम लेंगे नेगेटिव सप्लाई के लिए, जो माइनस के 25 वोल्ट हैं। तो इस कलर को हम चेंज करेंगे, ये वाइट है, वाइट की जगह हम यहाँ पर येलो कलर यूज़ करेंगे। ये हमारे पास येलो कलर की वायर है, इसको प्लस की सप्लाई के लिए यूज़ करेंगे 25 वोल्ट के लिए। तो ये हमारे कनेक्शन हो गए हैं यहाँ पर। तो अब हम सभी वायर को एक, एक ही जैसे इसको सिरे को हम बराबर करके इसको काट देंगे। तो अब इसको कर लेते हैं सोल्डरिंग। अब दोस्तों हमने बराबर कटिंग कर ली है सभी वायरिंग की। तो अब यहाँ पर हम इसके कनेक्शन करेंगे। तो हमने दोस्तों यहाँ पर जो ट्रांसफार्मर की वायर थी उसको हमने यहाँ से कट कर दिया था। यहाँ पर 18 वोल्ट, 18 वोल्ट और जीएनडी, यहाँ से हमने इस, हमारी वायर थी उसको हमने निकाल दिया था। तो अब यहाँ पर हम देंगे जो हमारी प्लस की वोल्ट हैं, तो प्लस के वोल्ट हमारे यहाँ पर हैं ऊपर, यहाँ पर हमारे 25 वोल्ट यहाँ पर देंगे। अगर दोस्तों आपको 25 वोल्ट ज़्यादा लगते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि इस बोर्ड के लिए प्रॉपर वोल्ट सही कितने होते हैं, कितने वोल्ट पे ये बोर्ड चलता है। तो जी एन डी भी हमने लगा दिए, माइनस के हमारे हैं 25 वोल्ट, इसको हम यहाँ पर नीचे, यहाँ पर हैं हमारे 25 वोल्ट।
तो अब ये हमारे 25 वोल्ट इसमें दिए गए हैं। एक बार हम इसको देंगे सप्लाई। तो एक बार आपको 25 वोल्ट प्लस माइनस की, जहाँ पर डायोड के एक साइड में देखिए वाइट सी पट्टी होती है, ये हमारा प्लस होता है। जिस साइड में हमारे डायोड पे पट्टी नहीं होती वो हमारा नेगेटिव होता है। तो प्लस हमारा ऊपर है, इसलिए प्लस येलो वायर को हमने यहाँ पर जोड़ा है। नेगेटिव हमारा नीचे है, माइनस के वोल्टेज यहाँ पर दिए हैं। जी एन डी हमारा ये है, यहाँ पर हमने ब्लू वायर लगाई है। तो अब इसको देंगे हम सप्लाई। अब दोस्तों हमने इसके कनेक्शन कर दिए हैं। एक बार आपको सप्लाई भी हम यहाँ पर दिखा देते हैं कितनी हमारी सप्लाई इस एम्पलीफायर में आ रही है। तो ये देखिए दोस्तों, जैसा कि आपने पहले देखा था इसमें चौबीस वोल्ट, चौबीस वोल्ट और यहाँ पर हमारे सेम चौबीस वोल्ट, चौबीस वोल्ट और ये हमारा जी एन डी है। तो अब एक बार आपको दिखा देते हैं, ये ऑन हो चुका है, देखिए।
Bluetooth mode.
तो अब हमारा एम्पलीफायर पूरी तरह से ओके हो चुका है, यानी कि डीसी 12 वोल्ट पे ये ऑन हो चुका है। यहाँ पर हमने बैटरी की सप्लाई देनी है। तो फ़िलहाल दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, अगर कोई सवाल रहता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।